आज मैं आप लोगों के लिए waterproof makeup लेकर आई हूँ जो कि low budget में है और आप देख सकते हो मैं अपने face पर जो है पानी डाल कर दिखा रही हूँ और मेरा makeup बिल्कुल भी नहीं हटा पानी मेरे face से फिसल रहा था बट मेरा makeup बिल्कुल भी नहीं उतरा क्योंकि ये पैनी स्टीक से किया है यानि कि जो ओलोविया की पैनी स्टीक आती है उसके साथ मैंने इस makeup को create किया है साथी ये बहुत low budget makeup भी है और जी पैनी स्टीक जो होती है वो waterproof होती है और आपके makeup को बिल साथी होई है और वो जो है साथी के बाद इस लुक को create कर सकती है तो चलिए हम देखते हैं हाई गाइस वेलकम बेक तो माई चैनल कैसे हो आप सब उमीद करते हूं अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हो तो दिखे सब से पहले अपने face को अच्छे से क्लीन कर लेना है बाद करते हो ऐसम、、 इसे के ऊपर मेरे चैनल पर सेप्रेट वीडियो है। लेंस की कैसे अपको अपलाई करने है। कैसे आपको जो है इसको रिमूब करना है आप मेरी वीडियो में देख सबाटे हो aPko प्रॉब्लम होती है। unch ऑले मैं लगा यहां गां टोन आपके पास है तो आप जरूर टोनर लगाएं क्योंक्ति हमारे फेस पर जो ओपन पौर्स कि दिकत होती है , वह मिनिमाईज होती है , तो देखिए आप टोनर ज़रूर लगाएं , टोनर नहीं है , तो आप रोजवॉडर का भी एज़ा टोनर यूज कर सकते हो , और इसके बार यहां पर मैं वा मौसराइजर जरूर लगाना चाहिए ताकि आपका मैकप ड्राय ना पड़े तो देखिए यहां पर हमारा जो है मौसराइजर अपलाई हो गया है और इसके बाद जो है महीं आपर प्राइमर यूज कर रही हूं तो देखिए प्राइमर के लिए जो है आप अच्छे से के लाखने के बाद कम से कम दो मिनेट आपको जो है अपने शोड़ना होता है मियह काफिए तो धिकलि यहां तो इसकी मेल्यों के में तक मेरे आच वन आक मिनौन केम फैस्ट होते है तो मैं घ्ल मनेट 2 हूट Pres prostate लिए मैं तो सबस्क्छ विर्बर के लिए जल झेडिन यह आप डियो आपकी मर्जी है आप बाफ के सब कर सकते हो और आटम को फिल करने के लिए आप बहुत जहां मैंबडक आपके का generating सबसक्का doubts गयों का जाיר कर सकते हो यह भी आप यह ऐध्याप थिर पर यसकंद पर शकर सकते हो तो रहीँ हैं मेरे जो नंबर है गो जीरो थृ है तो देखिए ये वेरा मेरी स्कीन से परफेक्ट मैच होता है तो आप अपनी इस किन को जो को ले इसको blend कर लोंगी और इसकी बाद जो है आप चाहिए तो compact से set भी कर सकते हैं अधर्वाइस मैं set नहीं करती हूँ मैं direct जो है winds make up करती हूँ है तो देखें हिहां पर हमारी जो है ice ready है और मैंने जो है Lazis qold की यह palette ली है और इसे में जो है shimmery matte, plus flavorattered से यह काहिँ अच्छी पैलेट है तो देखिए इसी में जो है मैं आज जो है ड़्बॉत से आईज र्याँ भी कर्णाफ इन रहिसा बेदे क्लाच होँ उत-ली और क्योंकि मांफटी कंपल से आइस मेकपल होगे सब्क quickly तो मैं इसको अच्छे से ब्लैंड करूंगी देन ब्लैंड करने के बाद इसके बाद जो हमाई लीड एरिया पर येलो जो सिमरी येलो कलर होता है वो में यहां पर पिक कर रही हो अपनी फुल लीड पर अपलाई करूंगी इसको तो आप देख सकते हो एक ब्रेस की हल्प से मै अपनी लीड एरिया पर अपलाई कर लूँ क्योंकि मेरा जो आउट फिट है वो मैंने येलो कलर कर पहना है तो देखिए आपको जैसा अच्छा आइस मेकप लगता है वैसे आप कर सकते हो यहां पर मैं ऐसे कर रही हूं बहुत सिंपल है बहुत जल्दी से होने वाला यह आ लेके मैं स्विच बैस यूज़ करती हूं यह मैंने जो बिए यूज़ किये सुच बीटी के ब्रस है और इसके बार मैं यह मैं यह मैयग का ला ले रही है वैसे है यह कर सकते हैं आप चाहे तो थोड़ा मोटा करके लगा सकते हैं आप चाहे तो विंग निकाल सकते हैं आप चाहे तो जैल लाइनर भी हापर लगा सकते हो तो देखे मैंने हापर लाइनर लगा ली है और दूसरी आइस में मैंने ऑफ केमरा लगा लिया है और इसके बाद जो मैंन आपने फिंगर से जो इसको अच्छे से ब्लैंड किया है देख सकते हो आप और मैं जो है इनर कोर्णर में भी अप्लाई कर लूँगी हलका जो सिल्वर कलर का हाइलेटर होता है वो मैंने इसको मतलब इनर कोर्णर पर अप्लाई किया है। में आखौता अपलाई कुछ इसके बाद के पार मैं इसकी मनी आपकी आंगे आधने बाल ईस और द Α्धा से stops इसकी ना काhey पार मस्कारे करें तो देख़ी pain दी तो देखिए बहुत आसानी से लग जाती है तो दूसरी आइस में भी मैं ओफ केमरा लगा लूँगी यहाँ पर मेरी डोनों ही आइस में फो लेसिस लग गई है और इसके बाद फिर से जो है मैं मस्कारा का यूज कर रही हूँ ताकि हमारी जो रियल लेसिस है और फेक लेसिस में कोई भी डिफरेंस ना दिखे तो इसलिए आप जरूर लगाए हलका हलका मस्कारा और इससे जो है अच्छा सा वोलियम भी आता है और जी अब मैंने एक पैंसिल ब्रस लिया है और उस पे जो है मैंने यह यहलो कलर को और परपर कलर को मिक्स करके जो है लोवर लाइन पर मैं अपलाई कर रही हूँ ताकि मेरी आइस अच्छी लगे देन जो है बड़ी भी दिखे है तो देखिए अब जो हमारा आइस मेकप कमप्लीट है और यहां पर जो है मैने अगेन अलोविय आ पैंसिटिक ली है जो कि मैं बेस बनाऊंगी इसी के साथ मैं मैं बेस मनाने वाली हूँ तो देखिए मैंने यहां पर जो है थोड़ा थोड़ा करके अपलाई कर रही बोहतर एजिली जो है मैकप कर सकते हो बट इसका जो है आपको ब्लैंडिंग में बहुत अच्छे से ध्यान देना है और इसकी जो coverage है वो काफी अच्छी है तो आपके face पर किसी भी तरह का निसान है या फिर आपके face पर जाईयों के निसान है या फिर आपके face पर जो है जो आपकी face की skीन है वो dull है तो देखिए मैं यही कहूंगी कि आप जो है अलो विया की पैन श्टीक के साथ मैक अप करें है सिंगल ही मैंने इसको अपलाई किया है और मेरे जो मेरे जो होट के निचे हलका सा एक निसान था उसको भी इसने अच्छे से कवर कर दिया है तो यह बहुत ही अच्छी लगी मुझे तो बहुत अच्छी लगी आप एक बार जरूर ट्राइ करना इस पैन स्टिक को इसके को मैं कर देख सकते हो और एक ब्रस की हलब से मैं इसको अच्छी से ब्लेंट कर जलें एक क्यांगी आप लोगों को को बता रही हूं और दूसरे साइट जु amino मैं off camera करूंगी ताकि वीडियो लंबी न हो तो देखिए आप मैं जो है अच्छे से contouring कर लूँगी तो आप देख सकते हो difference की हम contouring करते हैं तो कितना हमारा face shape में आता है और हम contouring नहीं करेंगे तो हमारा face अच्छा नहीं लगता है तो आप इस बात को जरूर ध्यान में रखे और अपने makeup में आप जो contouring जरूर करें आप अपनी nose पर भी contouring जरूर करें आपकी nose मोटी है तो बहुत ही अच्छी जो है पतली हो जाएगी और बहुत अच्छी safe आएगी आपकी nose की और इसके बाद जो मैं blush use कर रही हूँ तो यह blusser जो है my glam 2 का है जो कि बहुत ही अच्छ beauty की palette ले सकते हो उसमें जो है आपको blusser मिलेगा plus contouring मिलेगी plus highlighter आपको मिल जाएगा जो कि बहुत ही सच्छी में आ जाती है I think 300 में आ जाती है तो आप वह भी ले सकते हो तो देखिए यहां पर जो है आपने blusser को apply कर लिया है और उसके बाद जो है मैं आपर makeup fixer ले रही हो ताकि हमारा जो highlighter है वो अच्छे से जो है अच्छे से बैट जाए अच्छे से मतलब हटे ना तो set हो जाए और उससे जो है थोड़ी सी pigment भी ज्यादा अच्छी आती है तो आप देख सकते हो है यहां पर मैंने फिर से जो है माई glam का यह highlighter लिया है तो आप देख सकते हो मैं हलका हलका highlighter लगा रही हूँ और इसमें जो है चार color है और मैं चारो को mix करके ही apply कर रही हूं अपने face पर तो आप देख सकते हो इस तरीके साब makeup कर सकते हो और बहुत सारों की जो है शिकायत रहती है कि हमारा makeup काला पढ़ जाता है तो देखिए डिय या फिर कुछ भी pigmentation की problem है तो आपका face काला पढ़ सकता है तो इसलिए मैं बोलती हूं makeup से पहले आपने face को अच्छे से जो है आप स्क्रब कर लें आप अच्छे से और अच्छे से प्रैप करें ताकि आपकी skin काली ना पढ़े तो देखिए या पर जो है मैंने lipstick ली है जो क अच्छे काउट कर लेना तो यहां पर मैं lipstick को apply कर रही हूं और यहां पर मैं direct lipstick को apply कर रही हूं आप चाहे तो लिप लाइनर का यूज कर सकते हो आउटलाइन को create कर सकते हो आपको problem होती है lipstick apply करने में तो देखिए यहां पर मेरा almost जो मैंकफ है वो done है और यहां पर मैं थोड़ी सी काजल भी apply करूंगी अपनी आइस में ताकि मेरी आइस थोड़ी सी और बड़ी दिखे तो यहां पर मैं maveline की जो है काजल ले रही हूं और इसको मैं apply करूंगी तो देख सकते हो आप और वीडियो अच्छी लगए तो प्लीज वीडियो को like जरूर करना apply करते हो तो हम मोटिवेशन मिलता है और हम अच्छी वीडियो लाते हैं आप लोगों के लिए तो please like जरूर करना और जी अब मैं आपको final look दिखाती हूं त जो है मैं जो जूल्डी थी इसका combination मुझे काफी अच्छा लगा इस dress के साथ तो आप लोग बताना कि आप लोगों कैसा लगा और जी यह मेरा final look है आप देख सकते हो और यह makeup बिल्कुल भी कहीं से कहीं नहीं जाने वाला है यह बहुत ही अच्छा makeup हुआ है आप पानी भी अपने face पर डालोगे तो आपका पानी जो है फिसल जाएगा अधरवाइस आपका जो makeup है वो कहीं नहीं जाने वाला है तो मैं आपको बताती हूँ अपने face पर पानी अप्लाई करके तो आप देख सकते हो तो देखिए मैं यहाप अपने face पर जो है पानी डालोंगी और मैक अप जरूर करना और आप मैक अप करके फिर मुझे जरूर बताना कमेंस में और आपको कैसी लगी मेरी वीडियो तो ये भी जरूर बताना तो देखिए मैं यहाप थोड़ा सा मैंने पानी अप्लाई किया है अपने face पर और आप देख सकते हो मेरा makeup जैसे के तैसा ही है और जी मैं अपने हाथों से भी इसको पोच के दिखाती हूँ मेरे हाथों पर बिल्कुल भी makeup नहीं लगा तो आप देख सकते हो और जी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना चलिए फिर मिलती हूँ ऐसे ही प्यारी प्यारी वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बा बाई निया हुआ थाट के लिक लिएyuडियो हुआ अप के लोग है चूषज रखी इस कि और हुआ टीप हुआ नहीं च जो दो एटोर भी आफ दोर बाई फैसके लाद कि तोर ले जे 1946 कर देया हुआ हुआ है या वहाँ हुआ हुआ है अ